हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे हीटूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि मुवाइल के सिस्टेम एप्लिकेशन को कैसे डिलीट करें कैसे अनिस्टॉल करें तो गाइस काफी असान तरीका है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले मुवाइल के सेटिंग से में जाना है फिर आपको आना है थोड़ा नीचे यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी आप मेनेजमेंट, आप मेनेजर, आपस या एपलिकेशन नाम की जहाँ पर सभी आपस रहते हैं तो guys आपको इस setting पर click कर देना है जैसे click करेंगे आपको app list पर click करना है सब भी apps यहाँ पर आजाएंगे यहाँ पर अब दी सकते हैं जो app आप install किये रहेंगे ओ भी आजाएंगे और जो app आप install नहीं किये रहेंगे ओ भी यहाँ पर आजाएंगे मतलब system apps भी आजाएंगे अब गैस करना किया है जो भी आइप आपको अनिस्टोल करना है उस पे क्लिक करना है जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने इसे इंस्टोल किया है इस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर Uninstall का एक option सो हो रहा है अगर इस पर क्लिक करके OK कर देते हैं तो यह app Uninstall हो जाता है जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह रहा जो मैंने app install किया था अब अगर हम system app पर क्लिक करते हैं जैसे की assistant हो गया तो यहाँ पर disable नाम का एक option मिलेगा आपके phone से हट जाएगा रिमूव हो जाएगा आप आप देखिए कभी भी आपको अगर वापस लाना रहेगा डिलीट हुए app को तो आप वापस भी ला सकते हैं लेकिन केवल system app को ही वापस ला सकते हैं जैसे की कभी कभी क्या होता है play store डिलीट हो जाता है chrome डिलीट हो जाता है तो आप वापस भी ला सकते हैं देखिए जैसे की अगर chrome डिलीट हो गया है तो यहीं पर आपको आना है app list में c पर आएंगे chrome मिल जाएगा इस पर क्लिक करना है फिर जहां पर देखिए disable लिखा है जहां से हमने अनिस्टॉल किया ताइब को इसी अस्थान पर enable का एक option रहेगा enable पर क्लिक करेंगे ok कर देंगे तो chrome वापस आ जाएगा और अगर डिलीट करना रहेगा तो यहां पर disable का एक option मिलेगा इससे पहले देखिए उपर 2.3. option मिलेगा इस पर क्लिक करके uninstall update पर क्लिक करके ok कर देंगे तो इसके जो भी updates रहेगे सब delete हो जाएगे अनिस्टॉल हो जाएगे फिर आप disable पर क्लिक करके force store पर क्लिक करके force store पर क्लिक कर देना app आपके phone से delete हो जाएगा इसी तरीके से आप सभी apps को कर सकते हैं अगर आपका phone latest version रहेगा updated रहेगा तो सायद आपके phone से न हो लेकिन गाईस आप कर सकते हैं इस तरीके से तो काईसाज की वड़ों बस इतना ही वडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना थैंक यू